तो आज हम स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर नंबर थ्री। तो फ्रेंड्स, इसमें हम देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो हम इलेक्ट्रीशियन से रिलेटेड जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं निम्मी बुक में, जो आप निम्मी बुक जो पढ़ते हो फ्रेंड्स, उसी से ये क्वेश्चंस बने हुए हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। और इन क्वेश्चंस को आप देखने के बाद में आप ऐसे जितने भी पेपर्स आप देखते हो उन पेपर्स में ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। जैसे आप टेक्निकल हेल्पर की अगर exam की तैयारी करना चाहते हो या आप CITS या ITI के अगर किसी भी exam की अगर तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। देखिए, लकड़ी में ट्विस्टिंग दोष क्या, दोष का क्या कारण होता है? मैं लकड़ी होती है फ्रेंड्स, उसमें जो ट्विस्टिंग दोष होता है वो किस कारण से होता है? मैं दोषपूर्ण भंडारण की वजह से होता है, असमान सिकुड़ने की वजह से होता है, गलत सीजनिंग की वजह से होता है, या शाखाओं की वृद्धि में अनियमितता की अनियमितता के कारण होता है। तो फ्रेंड्स, आपको ऑप्शन देख करके तुरंत आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। ओके, तो मैं आपको आंसर बता जाऊंगा। ओके, तो लकड़ी में ट्विस्टिंग दोष किस कारण से होता है? असमान सिकुड़ने की वजह से होता है फ्रेंड्स। जब असमान, जब लकड़ी होती है, जब हम पेड़ को काटा जाता है और जब वो लकड़ी क्या मतलब वो सिकुड़ जाती है, जब धूप लगने की वजह से वो अपना क्या मतलब आकार में परिवर्तन कर लेती है, तो असमान सिकुड़ना वो ट्विस्टिंग दोष में आता है। ओके फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन देखिए, मोनेटाइज छेनी का क्या उपयोग है? मोनेटाइज छेनी का क्या उपयोग है? ऑप्शन नंबर ए देखिए फ्रेंड्स, लक, लकड़ी में सामान्य छेनीकरण करना, लकड़ी में आयताकार छेद करना, लकड़ी को छीलना एवं फिनिशिंग देना, या हल, हल, लकड़ी में हल्का छेनीकरण तथा तेज किनारों की सफाई के लिए उपयोग किया जाता है। कहना मतलब मोनेटाइज छेनी का उपयोग कहाँ पे करते हैं फ्रेंड्स? लकड़ी में आयताकार छेद करने के लिए मोनेटाइज छेनी का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए friends, sheet metal, sheet metal में तेज मोड़ों हेतु किस प्रकार का स्टेक का उपयोग किया जाता है? शीट मेटल में जो तेज मोड़ों होते हैं फ्रेंड्स, उसके लिए किस प्रकार का स्टेक का उपयोग करते हैं? वर्गाकार स्टेक का ऑप्शन नंबर ए, हैचेट स्टेक का ऑप्शन नंबर बी, ब्लोहॉर्न स्टेक का ऑप्शन नंबर सी, या बेवेल एज वर्गाकार स्टेक का उपयोग करते हैं। मैं कौन सा स्टेक का उपयोग करते हैं? ओके फ्रेंड्स, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे इसका आंसर रहेगा हैचेट स्टेक का उपयोग हम करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, किस प्रकार की ठंडी छेनी का उपयोग किनारों पर पदार्थों को वर्गाकार करने हेतु किया जाता है? वर्गाकार करने हेतु किस छेनी का उपयोग करते हैं फ्रेंड्स? जाली छेनी का प्रयोग करते हैं, क्रॉस कट छेनी का, या अर्धवर्ताकार छेनी का, या हीरा पॉइंट छेनी का, या डायमंड पॉइंट छेनी के नाम से भी इसको जानते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इसका आंसर कौन सा रहेगा? हीरा पॉइंट छेनी या डायमंड छेनी का उपयोग हम करते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चंस आप देखिए, यहाँ पे क्या नाम आपको नोट करने वाली बात है, मैं शीट मेटल में तेज मोड़ों हेतु किस प्रकार की स्टेक का उपयोग करते हैं, या आपने ऊपर वाले क्वेश्चन में देखा हैचेट स्टेक का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में देखा हमने किस प्रकार की ठंडी छेनी का उपयोग किनारों पर पदार्थों को वर्गाकार करने हेतु किया जाता है, तो यहाँ पे डायमंड पॉइंट छेनी का उपयोग करते हैं। ऐसे क्वेश्चंस आपके exam में बार बार रिपीट होते हैं, तो आप इन क्वेश्चंस को जरूर पढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, किस प्रकार के कैलिपर का प्रयोग पदार्थ के बाहरी सिरों पर समानांतर रेखाएं खींचने हेतु उपयोग किया जाता है? कहना मतलब जब आप बाहरी चूड़ी या समानांतर रेखाएँ अगर आपको खींचनी होती है फ्रेंड्स तो उसके लिए आप कौन से कैलिपर का उपयोग करते हो? ऑप्शन नंबर आंतरिक कैलिपर का, ऑप्शन नंबर बी जेनी कैलिपर का, ऑप्शन नंबर सी बाह्य कैलिपर का या ऑप्शन नंबर डी स्प्रिंग जोड़ कैलिपर का उपयोग करते हैं। मैं कौन से कैलिपर का उपयोग किया जाता है? मैं समानांतर रेखाएँ खींचने में कौन सा कैलिपर का उपयोग करते हैं फ्रेंड्स? जेनी कैलिपर का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, इस ड्रिल बिट का क्या नाम है? आपको ड्रिल बिट दिखाया गया है फ्रेंड्स, तो आइए हम ड्रिल बिट को देखते हैं। आइए ड्रिल बिट देखिए friends, what is the name of the drill bit. इस ड्रिल बिट का आपको नाम बताना है। ड्रिल बिट का क्या नाम बताना है कि ये कौन सा ड्रिल बिट है। तो ये कौन सा ड्रिल बिट रहेगा? फ्लैट ड्रिल बिट रहेगा या टेपर सेंक ड्रिल बिट या काउंटर सेंक बिट या स्ट्रेट सेंक बिट। तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। Okay friends, option number B कौन सा रहेगा? टेपर सेंक बिट इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, आपने आंसर देखा टेपर सेंक बिट आपको दिया हुआ था। ओके, तो अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, सीट मेटल में सामान्य उपयोग हेतु किस प्रकार का स्टेक उपयोग किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर देखिए फ्रेंड्स, वर्गाकार स्टेक ऑप्शन नंबर ए हो गया, H stack option number B, blowhorn stack या बेवेल एज वर्गाकार स्टेक, कौन से स्टेक का उपयोग किया जाता है? आप कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दें, क्योंकि फ्रेंड्स जब आप कमेंट बॉक्स में अगर आंसर दे देते हो, आप क्वेश्चन देखते हैं अगर आंसर दे पाते हो तो फ्रेंड्स आपको ये क्वेश्चंस याद करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं रहेगी और आप क्वेश्चन आसानी से समझ भी जाओगे। तो इसका आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स? वर्गाकार स्टेक का हम उपयोग करते हैं। मैं शीट मेटल में सामान्य उपयोग है तो किस प्रकार का स्टेक का उपयोग किया जाता है? वर्गाकार स्टेक का उपयोग करते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन देखिए, I S O metric fine thread M twelve multiply one point two five में वन पॉइंट टू फाइव नंबर क्या इंगित करता है? ये किसको इंगित करता है friends? One point two five number क्या इंगित करता है ये आपको दिया हुआ है। तो ये किसको इंगित करता है? ऑप्शन नंबर है थ्रेड के व्यास को इंगित करता है, या थ्रेड के पिच का इंगित करता है, या थ्रेड की गहराई, या थ्रेड की लंबाई। तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। थ्रेड का पिच हमें दिया हुआ था M twelve multiply one point two five, जो वन पॉइंट टू फाइव जो हमें दर्शाया जाता है फ्रेंड्स वो थ्रेड का पिच होता है। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, लकड़ी में अनियमित रूप से शाखाओं के उगने के कारण कौन सा दोष उत्पन्न होता है? जो लकड़ी होती है फ्रेंड्स, लकड़ी या कोई पेड़ होता है तो उसमें अनियमित में क्या मतलब अलग अलग जो शाखाएं निकलती है उससे कौन सा दोष उत्पन्न होता है? गौड़ दोष उत्पन्न होता है, कंपिंग या चटकना या घुम घुमाना। <clears throat> कौन सा दोष उत्पन्न रहेगा फ्रेंड्स उसमें? गांठ, गांठ में क्या मतलब अलग अलग शाखाएं निकलती है तो वहाँ पे जब हम उन शाखाओं को काटते हैं तो फ्रेंड्स वहाँ पे एक क्या बनती है? गांठ बनती है। ओके, गांठ का निर्माण हो जाता है। तो अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, एक टेनन आरी के कुंद दांतों को तेज करने के लिए किस रेती का उपयोग किया जाता है? आपको ये बताना फ्रेंड्स, जो एक टेनन से जो एक अपनी एक में टेनन से जो आरी होती है फ्रेंड्स, उसके जो दांते होते हैं उनको तेज धार करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? वर्गाकार रेती का उपयोग करते हैं, वर्गाकार रेती का प्रयोग करते हैं, या त्रिभुजाकार रेती या अर्धवर्ताकार रेती का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर रहेगा फ्रेंड्स, त्रिभुजाकार रेती का हम उपयोग करते हैं। जो टेनन्सा होते हैं फ्रेंड्स, टेनन्सा के जो जो कटे हुए दांते होते हैं उनको हम तेज करने के लिए क्या करते हैं, त्रिभुजाकार रेती का हम उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, एक्स से इंगित रेती के भाग का नाम बताना है। एक्स से इंगित रेती का भाग का नाम बताना है फ्रेंड्स। ऑप्शन एज दे रखा है, हील दे रखा है, टैंक दे रखा है या शोल्डर दे रखा है। तो आपको एक्स से इंगित भाग जो दर्शाया गया है वो देखते हैं फ्रेंड्स। आइए यहाँ पे एक्स से इंगित भाग हमें दे रखा है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये क्या आपको दर्शा रखा है, मैं एज दे रखा है, हील दे रखा है, टैंक दे रखा है या शोल्डर दे रखा है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपका आंसर कौन सा रहने वाला है? एक्स से इंगित भाग कौन सा रहेगा फ्रेंड्स? हील। आपका ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। ओके, क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे हैं फ्रेंड्स? अगर क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मैं गुड कमेंट करके जरूर बताएं। ओके, इस औजार का क्या नाम है? आपको जो औजार दे रखा है फ्रेंड्स, यहाँ पे औजार का नाम आपको बताना है। मैं जेनी कैलिपर है या आंतरिक कैलिपर है या बाह्य कैलिपर है या फर्म जोड़ कैलिपर है। तो आइए हम देखते हैं कौन सा आपको डायग्राम दे रखा है, कौन सा औजार आपको दिया हुआ है। यहाँ पे जो ये, ये आपको डायग्राम दे रखा है friends, what is the name of the tool, आपको इस टूल का नाम बताना है। तो यहाँ पे इस टूल का नाम क्या रहेगा? जेनी कैलिपर इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। ये कौन सा टूल दे रखा है फ्रेंड्स आपको? जेनी कैलिपर दे रखा है। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। ओके फ्रेंड्स, आपको दिया हुआ था। ओके, तो अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, छेनी, छेनी में एक्स द्वारा प्रदर्शित कोण का नाम बताना है। तो एक्स से प्रदर्शित किया गया जो कोण है फ्रेंड्स, एक्स द्वारा प्रदर्शित कोण का नाम क्या है? तो आइए हम उस डायग्राम को देखते हैं। जो ये आपको एक्स के द्वारा ये जो प्रदर्शित किया गया है ये समकोण पे, देखिए फ्रेंड्स ये क्या बना हुआ है अपना एक समकोण एंगल बना हुआ है। ओके, अब यहाँ पे आपको एक्स के द्वारा जो प्रदर्शित किया गया है इसका नाम बताना है, ये कौन सा है। तो यहाँ पे रेक एंगल है या पॉइंट एंगल है, ओके फ्रेंड्स क्लियरेंस एंगल है या इंक्लाइन इंक्लाइनेशन एंगल है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी क्या रहेगा? इसका आंसर रहेगा, क्योंकि ये पॉइंट एंगल आपको दे रखा है। यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल पॉइंट पे है और यहाँ पे आपको देखना है ये एक्स द्वारा इंगित का कौन सा है पॉइंट, तो यह कौन सा रहेगा? पॉइंट एंगल होगा। आपका आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, फर्मर छेनी का क्या उपयोग है? जो फर्मर छेनी होती है फ्रेंड्स, उसका क्या उपयोग होता है, यह हमें उपयोग पूछा जा रहा है। छीलने और जोड़ों की फिनिशिंग में उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए ये दे रखा है आपको। ऑप्शन नंबर बी देखिए फ्रेंड्स, सामान्य छेनीकरण कार्य के लिए। ऑप्शन नंबर सी, लकड़ी में आयताकार छेद बनाने के लिए या लकड़ी में हल्का छेनीकरण तेज तथा तेज किनारों की सफाई के लिए उपयोग करते हैं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। मैं सामान्य छेनीकरण कार्य के लिए हम भ्रमण छेनी का उपयोग करते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, किस प्रकार का अर्धलेप जोड़ प्रयोग किया जाता है जब जॉब का एक भाग सिरों के अंत से कुछ दूरी से मिलता है? तो फ्रेंड्स आपको ये बताना है, क्वेश्चन आपको समझ में आएगा किस प्रकार का अर्धलेप जोड़ प्रयोग किया जाता है जब जॉब का एक भाग सिरा एक भाग सिरों के अंत से कुछ दूरी से मिलता है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन रहेगा फ्रेंड्स? ऑप्शन देखिए, एंड लेप जोड़ रहेगा, क्रॉस लेप जोड़ रहेगा, मध्य लेप जोड़ या कोना अर्ध लेप जोड़ होगा। तो आपका आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा, मध्य लेप जोड़ होता है। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, नब्बे डिग्री मोड़ और अंदर से निकले हुए किनारों के साथ धातु ट्रे बनाने के लिए किस प्रकार के नोच का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे आपको कौन से नोच का प्रयोग किया जाता है? ओके फ्रेंड्स, नब्बे डिग्री के लिए पूछा जा रहा है, नब्बे डिग्री मोड़ और अंदर से निकले हुए किनारों के साथ धातु ट्रे बनाने के लिए किस प्रकार के नोच का प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए देखिए फ्रेंड्स, वी नोच का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी तिरछा नोच, वर्गाकार नोच या सीधा नोच। तो आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स आपका? वर्गाकार आंसर रहेगा वी नोच का उपयोग हम करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, सीट मेटल कार्य में फेम सीट मेटल कार्य में हेम फोल्डिंग का क्या उद्देश्य है? जो हेम फोल्डिंग होती है फ्रेंड्स, हेम फोल्डिंग का क्या उद्देश्य है? आपको उद्देश्य पूछा गया है। वर्गाकार डिब्बे को बनाने में सहायक होता है, सीट मेटल को सरलता से मोड़ने में सहायक होता है, काटने के बाद खुरदुरे किनारे बनाने में बना बनने से रोकता है या सीट को सतह से बचाता है। जो सीट मेटल में कार्य में जो हेम फोल्डिंग होती है वो क्या करता है, हमें सीट को सतह से बचाने का कार्य करती है। ओके, उसका उद्देश्य क्या होता है? सीट को सतह से बचाना होता है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, लकड़ी में कौन सा दोष इसकी शक्ति को कम करता है? जो लकड़ी में कोई दोष होता है फ्रेंड्स, जो उसकी शक्ति को क्या करता है, कम करता है, कौन सा दोष होता है वो? घुमाना, कंपिंग, चटकना या अनियमितता। तो इसका कौन सा दोष रहेगा? अनियमितता इसका यह दोष रहता है, जो लकड़ी की क्या करता है, मैं उसकी शक्ति को कम कर देता है, खत्म कर देता है। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, इस हथौड़े का क्या नाम है? आपको हथौड़े का नाम पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, तो आइए हम हथौड़े का नाम हथौड़ा देखते हैं। ये दे रखा है आपको diagram, what is the name of the hammer, आपको इस हैमर का नाम बताना है। तो ये हैमर क्या किस कार्य के लिए यूज करते हैं हम? लकड़ी से कीले निकालने के लिए हम इस हैमर का उपयोग करते हैं। तो इस हैमर का किस नाम से जानते हैं? कला हैमर के नाम से हम जानते हैं। ऑप्शन नंबर इसका आंसर होगा। Okay friends, option number A इसका क्या रहेगा? आंसर रहेगा कला हैमर।
अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, गलत सीजनिंग के कारण लकड़ी में कौन सा दोष उत्पन्न होता है? जो गलत सीजनिंग के कारण लकड़ी में कौन सा दोष उत्पन्न होता है फ्रेंड्स? उसमें गांठ, घुमाना, चटकना या कंपिंग, कौन सा दोष उत्पन्न होता है फ्रेंड्स? इसमें ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा, कंपिंग वाला दोष उत्पन्न होता है। ओके फ्रेंड्स, कंपिंग वाला दोष क्या रहता है इसमें उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, जस्ती सीट पाइप जोड़ में एक्स के रूप में चिन्हित थ्रेड के का नाम क्या है? आपको जो थ्रेड दे रखी है फ्रेंड्स उसका नाम बताना है। तो आइए देखते हैं, जूट, फुल फ्रॉम थ्रेड, तिरछा मेल थ्रेड या समानांतर फीमेल थ्रेड। अब आइए हम थ्रेड को देखते हैं कौन सा थ्रेड हमें दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए थ्रेड्स, थ्रेड आपको ये दिया हुआ है, एक्स के द्वारा इसको प्रदर्शित किया गया है। तो ये कौन सा थ्रेड दे रखा है फ्रेंड्स एक्स के द्वारा प्रदर्शित? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर रहेगा, पैरेलल। ये जो दोनों क्या रेखा दे रखा है हमें पैरेलल में दे रखा है friends. Okay, parallel female thread, क्योंकि ये एक दूसरे के में ऊपर नीचे हो रखे फ्रेंड्स, तो इसको क्या दे, दे नाम देंगे हम, parallel female thread. Okay, option number D इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, सीट के सिरों को मोड़ने हेतु किस प्रकार की नोच का प्रयोग किया जाता है? आपको यहाँ पे क्वेश्चन समझना है फ्रेंड्स, मैं सीट के सिरों को मोड़ने हेतु, जो सीट के जो कॉर्नर होते हैं फ्रेंड्स उनको मोड़ने हेतु किस नोच का प्रयोग करते हैं? तो ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स, वी नोच का प्रयोग करते हैं, तिरछा नोच का प्रयोग करते हैं, वर्गाकार नोच का या सीधा नोच का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या रहेगा आपका, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर रहेगा, सीधा नोच का हम उपयोग करते हैं। सीट के सिरों को मोड़ने हेतु किस नोच का प्रयोग करते हैं, सीधा नोच का प्रयोग करते हैं। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, क्रॉस कट ठंडी छेनी का क्या उद्देश्य होता है? मैं क्रॉस कट ठंडी छेनी का क्या उद्देश्य होता है फ्रेंड्स? कीवेज काटने में उपयोग किया जाता है, वर्गाकार नालियाँ काटने में प्रयोग किया जाता है, सामग्री को कोनों पर चौकोर करने में या बड़ी चौड़ी सतह से धातु निकालने के लिए उपयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। मैं क्रॉस कट जो ठंडी छेनी होती है उसका उपयोग किसके लिए यूज करते हैं हम, कीवेज काटने में उपयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, नब्बे डिग्री मोड़ हेतु किस प्रकार का नोच प्रयोग होता है? मैं नब्बे डिग्री के जो एंगल होता है फ्रेंड्स उसके लिए हम किस नोच का प्रयोग करते हैं, वी नोच का प्रयोग करते हैं। ये मैंने अभी आपको पहले क्वेश्चन में बता दिया है। ओके फ्रेंड्स, तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, और आपको क्लास कैसी लगी कि आप मुझे कमेंट करके बताएं। ओके, तो मैं आगे ऐसे ही क्वेश्चंस आपको मैं करवाता रहूँगा, और आपके जब तक निम्मी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सीरीज चला रखी है फ्रेंड्स, ये जितने भी आपके चैप्टर वाइज चैप्टर जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सभी क्वेश्चंस मैं करवाने वाला हूँ। तो आपने अगर अभी तक अपने AMR LIVE CLASSES ITI channel को subscribe नहीं किया तो अपने चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें, और क्लास अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स लाइक जरूर करें। Okay, thank you, thank you.